ভাঁওতা সবসময় ভাঁওতা, প্রতারণা সবসময় প্রতারণা। আমি শুনছি প্রধানমন্ত্রী নাকি দেশের উদ্দেশ্যে ভাষণ দেবেন, কিন্তু মানুষকে বঞ্চিত হতে আমরা দেব না। এই সিএএ নিয়ে কি করবে প্রধানমন্ত্রী আমার তাতে সন্দেহ রয়েছে, এমনটাই মত মুখ্যমন্ত্রী মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়ের। অপরদিকে সিএএ এর মধ্যে ডিটেনশন ক্যাম্পের বিষয় নেই, দাবি অমিত শাহের।
ডিটেনशन कैंप के बारे में बताइए, इसके बारे में बहुत गलतफहमी आ रही है।
ऐसा है, आप स्मिता जी इतनी जागरूक पत्रकार है, देश की जानी मानी पत्रकार है, आप भी स्वयं एक बार सीएए को पढ़ लेती, इसके रूल्स को पढ़ लेती तो मालूम पड़ता इसमें डिटेंशन कोई कैंप की प्रोविजन ही नहीं।
जो इलीगल माइग्रेंट्स हैं, अगर उनको उनके पास कोई दस्तावेज नहीं है, उन्हें क, उन्हें वापस अपने देश भेजने से पहले आ, उन्हें डिटेंशन कैंप में रखा जाता है। ये आपने डिटेंशन एरिया में, जेल में नहीं डाल सकते, ये आपने 2019 में मुझे समझाया था एक इंटरव्यू में। सीएए में डिटेंशन कैंप नहीं है, इसी को लेकर आ, मैं सवाल पूछ रही हूँ कि अगर सीएए के तहत वो लोग नहीं आते तो वो कहाँ जाएंगे, क्या होगा उनका?
नहीं, उनकी व्यवस्था होगी ना।
हम्म।
सौ लोगों का प्रॉब्लम है तो उसमें से पचासी का तो अभी क्लियर हो रहा है, बाकी का आगे सोचेंगे।
हम्म। तो कितने लोग होंगे आपके हिसाब से, लाखों में, करोड़ों में, हजारों में, कैसे कितने लोग हैं ये?
देखिए, ढेर सारे लोग हैं, इसकी कोई गिनती नहीं है। वो जब एप्लीकेशन आएगी और बहुत सारे लोग, ये जो मिस कैंपेन चल रहा है, अपप्रचार चल रहा है, इसके कारण कारण शायद एप्लीकेशन करते हुए भी डरेंगे।
हम्म। हम्म।
मैं सबको आश्वस्त करना चाहता हूं, आप यहाँ पर अप्लाई कर दीजिए, नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट पर भरोसा रखिए, आपको रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से सिटीजनशिप दी जाएगी। आपका अवैध तरीके से भारत में आना ये शरणार्थी के रूप में आपको स्वीकृति ये कानून दे रहा है, इसका कोई क्रिमिनल केस आप पर होगा नहीं और आपकी भारत में की हुई सारी एक्टिविटी को भी वैधता प्रदान की जाएगी।
क्या उन
तो किसी को डरने की जरूरत नहीं है।
उनके पास एक्स्ट्रा राइट्स होंगे या इक्वल राइट्स होंगे या कम राइट्स होंगे?
इक्वल राइट होंगे, वो भारत के नागरिक माने जाएंगे, मेरा और आपके जितना ही अधिकार उनका होगा।
अ, एक और बात थी, वो एक तो गलतफहमी, अपप्रचार कहिए या जो भी है, या कंफ्यूजन ही कहिए कि असम में सीएए लागू होगा या नहीं होगा, और एनआरसी और सीएए ये इनका क्रॉसिंग है कि नहीं, इंटर डिसिप्लिनरी।
देखिए, असम में जो एनआरसी की ऑर्डर हुई है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की, इसका सीएए से कोई लेन देन नहीं है।
हम्म। हम्म।
आसाम नहीं, देश के हर हिस्से में सीएए लागू होगा। सिर्फ नॉर्थ ईस्ट के राज्य जहां पर दो प्रकार के विशेषाधिकार उनको दिए गए हैं, वो विशेषा विशेषाधिकार के तहत जो राज्य आते हैं उनको ही सीएए नहीं होगा।
हम्म।
एक इनर लाइन परमिट का प्रोविजन है और संविधान की छठी अनुसूची में शामिल जनजातीय क्षेत्र है।
हाँ। हाँ, वो जो सिक्स शेड्यूल, जो सिक्स शेड्यूल में वो असम के कुछ, सॉरी, जम्मू कश्मीर के कुछ इलाके, राजस्थान के कुछ इलाके, हिमाचल के कुछ इलाके आते हैं उसमें।
सिक्स शेड्यूल नहीं,
तो हाँ हाँ, पर लोग नहीं जानते ना, क्योंकि कुछ साल वो यहाँ हैं, कुछ साल, और जो ट्राइबल इलाके हैं उनका जो कॉम्पोजिशन है वो बदलेगा नहीं सीएए की वजह से।
वहाँ वहाँ नहीं लागू होगा, बाकी सब जगह लागू हो जाएगा। जरा भी नहीं बदलेगा।
हाँ।
ट्राइबल कॉम्पोजिशन और उनके अधिकार को हम जरा भी डाइल्यूट नहीं कर रहे हैं।
हाँ।
हमने एक्ट में ही प्रोविजन कर दिया है कि जहां पर भी इनर लाइन परमिट है और जहां संविधान की छठी सूची में जो क्षेत्र शामिल किए गए हैं, इन पर वहां पर सीएए नहीं लागू होगा और वहां के एड्रेस वाला एप्लीकेशन भी ऐप में अपलोड ही नहीं होता है, तो लागू होने का सवाल ही नहीं आता है।
हाँ। हाँ हाँ हाँ।
और एक्ट में ही प्रोविजन है, मगर हमने एप्लीकेशन में भी वो एरिया को एक्सक्लूड कर दिया है। कोई अप्लाई करेगा भी वो वहां से तो नहीं, ऐप ही नहीं खुलेगा।
पर वो कहीं और जाके अप्लाई कर सकता है ना?
तो वो भारत के नागरिक तो बन ही सकते हैं।
हाँ, अच्छा, ओके।
वो वो संविधान की छठी अनुसूची में सुरक्षित क्षेत्रों के नागरिक नहीं बन सकते, इनर लाइन परमिट से सुरक्षित क्षेत्रों के नागरिक नहीं बन सकते, वो भारत के नागरिक बन ही सकते हैं।
आपने कहा हर जगह लागू होगा। केरल, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, इन तीनों राज्यों ने कहा है कि हम यहाँ पर लागू नहीं होने देंगे। क्या उनके पास ये अधिकार है कि वो लागू नहीं करने देंगे?
वो भी समझ रहे हैं कि उनको अधिकार नहीं है। हमारे संविधान के अनुच्छेद 11 में संसद ने नागरिकता के बारे में कानून बनाने का अधिकार केवल और केवल भारत की संसद को दिया गया है।
हम्म।
एक केंद्र का विषय है, केंद्र और राज्यों का साझा विषय नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो नागरिकता के बारे में कानून और कानून का इम्प्लीमेंटेशन, वो दोनों हमारे संविधान की 246/1 अनुच्छेद के माध्यम से इसको शेड्यूल सेवन में डाला गया है, जो केंद्र की इसकी तमाम शक्तियां केंद्र को दी गई है।
पर जैसे वेरिफिकेशन वगैरह है, पूरा जो ग्राउंड पे तो चेकिंग होगी ना, वो सब तो स्टेट गवर्नमेंट ही करेंगे, सिर्फ पोर्टल के थ्रू,
नहीं, क्या वेरीफाई करना है? वो वो तो इंटरव्यू में लेकर आएंगे कि मैं बांग्लादेश से आया हूं, देखिए मेरा पुराना डॉक्यूमेंट है।
और वो राज्य में नहीं होगा इंटरव्यू,
इंटरव्यू राज्य में भी हो सकता है, भारत सरकार करेगी।
तो कोऑपरेशन की जरूरत नहीं है क्योंकि ये करना ही होगा।
मैं मानता हूं चुनाव के बाद सब कोऑपरेट करेंगे। ये पॉलिटिक्स के लिए गलत प्रचार कर रहे हैं, एपीसमेंट की पॉलिटिक्स कर रहे हैं।
और क्या यहाँ स- मतलब आ, बांग्ला अ, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, पाकिस्तान के जो आ, शरणार्थी हैं, क्या वो तमिलनाडु में गए हैं? वहां पर मतलब स्टालिन इन, इसको इतना बड़ा इशू बना रहे हाँ।
भाई मैं कोई पॉसिबिलिटी छोड़ना नहीं चाहता, एक भी है तो उसको नागरिकता देंगे।
जी। अम, जयराम रमेश कांग्रेस के नेता ने कहा है कि ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। अ, शशि थरूर कहते हैं कि अगर अ, कांग्रेस अ, जीत जाती है इलेक्शन या इंडिया अलायंस जीत जाती है तो ये सीएए को रिपील कर दिया जाएगा। क्या कहेंगे आप?
देखिए, उनको भी मालूम है कि इंडिया अलायंस सत्ता में नहीं आना है।
हम्म।
मैं आज आपके चैनल पर कहना चाहता हूं, सीए के कानून को भारतीय जनता पार्टी की सरकार लाई है, नरेंद्र मोदी सरकार लाई है, इसको रिपील करना असंभव है। हम पूरे देश को जागरूक करेंगे और रिपील करने वालों को कहीं पर स्थान ही न मिले ऐसी स्थिति होगी। और जहां तक असंवैधानिक होने का सवाल है, वो आर्टिकल अनुच्छेद 14 का हवाला देते हैं, वो भूल जाते हैं कि अनुच्छेद 14 में दो अपवाद रखे हुए हैं।
हम्म। हम्म।
एक रीजनेबल क्लासिफिकेशन का अपवाद है और दूसरा कानून के उद्देश्यों के साथ लॉजिकल संबंध होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो वो आर्टिकल 14 का वायोलेशन नहीं करता है। इसमें रीजनेबल क्लासिफिकेशन बहुत स्पष्ट है कि जिन लोगों पर भारत के पुराने हिस्सों में आज वो विभाजन के कारण देश से कटे हैं, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश में, जिन लोगों पर धार्मिक प्रताड़ना होने के कारण जो भारत की शरण में आए हैं, उसके लिए एक कानून है।
हम्म। हम्म।
तो रीजनेबल क्लासिफिकेशन बहुत स्पष्ट है और इसलिए ये पूरी तरह से संवैधानिक कानून है।
अ, एक और क्रिटिसिज्म है, महबूबा मुफ्ती कहती हैं कि अ, ये सुप्रीम कोर्ट में अ, जो है उसकी सुनवाई अभी बाकी है, तो इतनी जल्दबाजी क्यों?
देखिए, हर कानून को कोई सुप्रीम कोर्ट में स्टे करेगा तो कानून का इम्प्लीमेंटेशन नहीं होगा। सुप्रीम सुप्रीम कोर्ट के सामने न्याय मांगने के लिए जाना और सुप्रीम कोर्ट ने स्टे देना दो अलग बात है।
हम्म।
इस कानून पर सुप्रीम कोर्ट का कोई स्टे नहीं है। चार साल से लोग गए हैं, अभी लंबित है, मगर सुप्रीम कोर्ट ने इसके इम्प्लीमेंटेशन पर कोई स्टे नहीं दिया है। मैं महबूबा जी को पूछना चाहता हूं, 370 पर उन्नीस सौ इक्यावन में ही सुप्रीम कोर्ट में अर्जी हो गई थी, फिर क्यों इतने समय तक आप एंजॉय किए भाई?
हम्म।
आप बताएंगे देश की जनता को? जब आपके पक्ष की बात होती है तब नैतिकता के पैरामीटर्स बदल जाते हैं।
तो।
ऐसे नहीं होता है। देश का एक संविधान है, परंपराएं हैं, अदालतों की परिपाटी है, इसके हिसाब से देश चलता है।